दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं लेके आया हूँ Redmi Company का एक 5G स्मार्टफॉन जिसका नाम है Redmi Note 13 5G इसकी करेंगे unboxing और देखेंगे कैसा रहता है ये स्मार्टफॉन आपके लिए तो सबसे पहले आप इसका price जानना चाहरे होंगे दोस्तो आप इसे तीन वेरेंट में purchase कर पाओगे 6GB, 128GB बेरेंट 16,999 रपे का 8GB, 256GB बेरेंट 18,999 रपे का और 12GB, 256GB बेरेंट मिल रहा है 20,999 रपे का और Amazon से purchase करते हो तो वहाँ पर आपको 1500 रपे का discount भी मिल रहा है अगर आपके पास ICICI bank का credit या debit card है तो सीधर सीधर discount आपको मिल जाएगा bank offer के through तो दोस्तो red color का ये box आता है जिस पर white font में सारे details को mention किया हुआ है mobile का जो design है वो box पर आपको कहीं देखने को नहीं मिलेगा back side में कुछ highlight features को भी mention किया गया है जैसे कि AMOLED display आपको इस पर मिलेगी बहुत ही slim smartphone 108 Megapixel का camera media tag Dimensity 6080 का chipset दिया गया है Corning Gorilla Glass का production 33 Watt का super turbo charger adapter Dolby Atoms का support IP54 की rating इस phone को मिली हुई है तो दोस्तो box को तो हमने अल्रेडी open करके रखा हुआ है ताकि हमारी वीडियो जादा लंबी ना हो तो इसके अंदर आपको मिलता है 33 Watt का fast charger जो की mobile को काफी fast charge करेगा White color की USB cable जो है type A to type C length और quality cable की बहुत बढ़िया मिल जाती है और दोस्तों ये देखिए एक बढ़िया quality का अच्छा cover आपको इसके साथ मिल जाता है जो है silicon का बहुती soft और ये cover काफी लंबे time तक चलेगा cover की quality देखिए एक बार बहुती बढ़िया cover आपको इसका मिल जाता है और अब आते हैं smart phone पर front look देखिए smart phone का punch hold display है और pre applied scratch guard इस पर लगा हुआ है आपकी सबसे पहले नजर edge और bezels पर जारी होगी दोस्तों जो की चारो तरप से आपको बहुत पथले देखने को मिलते हैं ये बढ़िया काम किया है redmi company में इस budget range के अंदर बिल्कुल bezel less smart phone provide कर दिया हमारे लिए और उपर से emolet display है तो color काफी अच्छे आपको display में देखने को मिलते हैं brightness इसकी 100% है दोस्तों 1000 nits तक की peak brightness इस smart phone में मिल जाती है outdoor हो या indoor हो phone का use आप easily कर पाओगे इसके अलावा दोस्तों इसका जो back panel है वो भी आपको काफी कमाल का मिल जाता है ये हमारे पास frism gold color variant है इसके अलावा दो color variant में और मिलेगा ये white और black color लेकिन ये हमारे पास gold color जिसमें आपको चम चमाते हुए gold नजर आ रहे होंगे यहाँ पर देख सकते हैं light के reflection में क्या कमाल का design इसका लग रहा है दोस्तों बहुत ही बढ़िया लग रहा है नीचे Redmi की branding की गई है camera manual भी काफी बढ़िया बनाए गया है एक यहाँ पर देख सकते हैं फूरा frame जो है वो काफी अच्छा लग रहा है दोस्तों गिलास का है हलका उठा हुआ है lens भी उठे हुए है दो बराबर size के lens एक छोटा lens mean primary camera 108 मेगा विक्सल का plus 8 मेगा विक्सल अल्टरा wide angle 2 मेगा विक्सल का micro sensor camera with LED flashlight दी आ गया है इसके अलाबा चारो corner hell के surrounded है और side जो frame है वो फूरा flat आपको मिलेगा right side में power on की volume rockers दिये गए है उपर की side आपको मिलेगा secondary mic noise cancellation के लिए IR blaster जिसका use app remote control के लिए कर सकते हैं 3.5 mm का audio जैग भी उपर की side ही मिलता है left side में हमें नजर आ रही है SIM tray इस tool की सहता से इस SIM tray को हम open करें तो यहाँ पर आपको मिलेगा hybrid slot एक बारी में दो SIM card लगा सकते हैं या एक SIM card एक memory card bottom side में primary mic, charging jack और speaker दिया गया है mobile को तो हमने already boot करके रखा हुआ है home screen में right side में scroll करने पर सारे के सारे application अमें नजर आते है pre-install games और pre-install application folder में pack करके दी है redmi company ने इनको तो आप install भी कर सकते हैं इसके अलावा touch बहुत ही smooth और fast मिल जाता है दोस्तो 120 Hz का refresh rate इस phone में दी आ गया है 6.67 inch की full HD plus AMOLED display aspect ratio 229 screen resolution 1080 x 2400 pixel density 395 फिपी आई की साथी Corning Gorilla Glass 5 का production भी इस phone में दी आ गया है screen to body ratio 93.3% का आपको मिलेगा 161.11 mm की height है 74.95 mm की width और मातर 7.6 mm की बहुती कम thickness बहुत slim smartphone है दोस्तो और light weight भी है 173.5 gram इसका weight है दोस्तो इसके अंदर 5000 ms की battery लगी हुई है IP54 की rating मिली हुई है dustproof है smartphone अलका पूल का पानी की जेटे mobile का कुछ नहीं भी गालने वाले अब इसकी setting को भी हम open कर लेता है setting का interface कुछ ऐसा जहां सबसे उपर about phone section दिया गया इससे open करें MIUI version 14.0.5 का हमें मिलता है 128 GB का storage इसमें से 27 GB के around already use हो चुका है जो की दोस्तों यहाँ पर details देख सकते है system और जो फाल्दू के pre-install application इन्हों ने ले रहा है इतना storage इसके अलावा Android हडिन पर run कर रहा है Android 14 का update भी आपको इसमें मिली जाएगा detail में चलते हैं दोस्तों तो यहाँ पर 6 GB RAM प्लस 2 GB virtual RAM RAM type LPDDR4X और आपको इसमें 2.4 GHz का octa-gore processor MediaTek Dimensity 6080 का chipset मिलता है जो based है 6 NM के fabrication पर Mali G57 के graphic दिये गए है storage type UFS 2.2 का दिया गया है expandable memory को 1 TB तक आप इस phone में बढ़ा सकेंगे आप दोस्तों एक छोटी से नजर इसकी camera पर डालते है तो यह हमने यहाँ पर camera को open कर लिया camera के सामने यहाँ पर object आपको देख रहा होगा display के colors काफी बढ़िया है camera में थोड़ी सी clarity और होती तो बढ़िया लगता क्योंकि 108 MP का camera अलग से enable करने का option दिया गया इसे open करे तो only 2X तक आप zoom कर पाओगे जबकि normal mode में आने पर आप पूरा का पूरा 10X तक zoom कर सकते हैं यह हमने 10X तक zoom कर दिया है कुछ ऐसी quality हमें full zoom में देखने को मिलती है इसके अलावा documents का option दिया गया आप वीडियो mode में आप इससे full HD और SD में video suit कर पाओगे 1080p में 30 MP, 720p में 30 MP इसके अलावा आपको portrait का option night का option दिया गया है portrait में आप background, blur, object विल्कुल clear ले सकते हैं more setting में देखे तो pro, short video, fanorama mode slow motion, time lapse, AI, watermark जैसे option दिये गये हैं इसके अलावा front selfie camera देखे तो यहाँ पर आपको मिलता है 16 MP का selfie camera बढ़िया है, zoom support तो आपको front camera में नहीं मिलता है लेकिन दोस्तो, clarity काफी अच्छी है AMOLED डिस्पले है, तो color भी आपको अच्छी देखने को मिलेंगे इसके अलावा दोस्तो, ported mode में भी आप selfie ले सकते हैं, जिसमें background, blur object आपको बिल्कुल clear दिखेगा overall देखा जाए, तो smartphone काफी बढ़िया है, सारा कुछ तो आपको इसमें बढ़िया मिल जाता है, लेकिन price थोड़ा सा कम कर देना चाहिए, कभी-कभी offer के अंदर ये smartphone 15,000 रुपे का भी मिलता है दोस्तो, तो पता लग रहा है कि आप 17,000 रुपे में खरीद लाए, और कल के दिन आपका दोस्त ले आया है, इसको मातर 15,000 रुपे जब भी आप इसका price डॉप देखो तब ही purchase कीजी, अदरवाइस skip कर दीजे, 17,000 रुपे में इससे best smartphone में मिल सकता है, वैसे तो काफी सारे खूबियों के साथ आता है, इसमें आपको दिया गया 33Watt का fast charger Full HD Plus AMOLED डिस्पले, 120Hz का refresh rate, Corning Gorilla Glass का production, 108 Megapixel का camera, design आप यहाँ पर देख सकते हैं बहुत ही कमाल का, size भी काफी comfortable है, आप इसे हाथ में अच्छे से carry कर सकते हैं, size में इतना बड़ा नहीं है बहुत ही slim smartphone है तो आप क्या कहते हैं, comment box में बताइए आपको यह smartphone फसन आया है कि आप इसे purchase करना चाहोगे आसा करता हूँ मेरे द्वारदी की जानकारी आप सबके जुरूर कुछ न कुछ काम आएगी जिससे एक नया smartphone purchase करने में आपको कोई दिकत नहीं आएगी